नमस्ते, as promised with you, आज वीडियो होने वाली है alphabet J की, यानि letter J, अगर आपका नाम J से start होता है, तो आपके अंदर क्या खूबियां हैं, क्या खामियां हैं, खामियां नहीं कहना चाहिए, मुझे कहना चाहिए, areas of improvement ऐसे कौन से हैं, जहां पर थोड़ा knock-knock है, इसके इलावा आप अपने आपको कैसे देखते हैं, दुनिया आपको कैसे देखते हैं, आपका purpose क्या है, आप क्या करने आए हैं इस धर्ती पे, इन सब के बारे में हम बात करेंगे, वीडियो के end तक जुड़े रहेगा, क्योंकि बहुत interesting वाली बाते होने वाली हैं, चलते चलते one-liner जरूर आ अगर जे की बात करते हैं, तो A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, कहां आता है जे? जे आता है 10th नमबर पे, यानि आप नमबर 10 से गवर्ण है, 10 तो मैंने हमेशा मैनिफेस्टेशन की बात करी है, कमाल की मैनिफेस्टेशन आपके अंदर, एक क्या कहते हैं, एक भगवान का दिया हु आप चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं, अब यह आपके उपर है बुरा या अच्छा क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं, या क्या सोच रहे हैं या किस उधेड़ बुन में हैं, दूसरी इंपोर्टन चीज़, अगर 10 की बात करते हैं, तो 1 प्लस 0 क्या हुआ? 1 प्लस 0 हुआ वन, वन is for sun और अगर केलेडे न्यूमरालोजी से देखें तो जे किसके अंडर आता है, जे आता है नमबर वन के अंडर, तो again वन का मतलब क्या है, वन का मतलब फिर से क्या है, सूरे भगवान सन आपकी लाइफ में सन का इंपाक्ट बहुत जबरदस्त है सूरे का इंपाक्ट बहुत जबरदस्त है तो sun क्या करने आए है sun करने क्या आते है sun बहुत सारी जिन्दगियो को रौशन करने आते है हमें life की कहते ना source है sun, हमारी लिए बहुत कुछ लेकर आते है समय से उगते हैं समय सयस्तो होते हैं तो एक routine है जिसको वो follow करते हैं, जो भी उनका routine रहता है, इसी तरह से आपकी routine की बात की जाए, तो आपका जो fit या fixed routine है, आप उसी के साथ चलते हो, अब हम बात करते हैं नक्षत्रा की, तो अगर हम जे के नक्षत्रा की बात करें, तो आप कौन से नक्षत्रा के अंडर आते ह हैं, उत्तरा मतलब high, उत्तरा means higher, और आशाड means someone which cannot be suppressed, तो आप और नक्षत्र तो stars हैं, तो आप कहते ना जिसे वर्दान दिये हुए हैं, आप suppressed नहीं हो सकते, और आप उचाई की तरफ बढ़ते चले जाते हैं, और बढ़ते चले जाना चाहते हैं अपनी जिन्दगी में, अपनी लाइफ में आप आगे ही बढ़ना चाहते हैं, अब हम देखते हैं J की शेप, कैसे है J की शेप, आप देखेंगे J को एक तो सबसे पहले उपर का वर्दान है, जैसे मैंने का ना, एक स्ट्रेट लाइन, and then you find कि उपर से नीचे एक लंबा सा डंडाया, और वो हुक क इसी तरह हो गया, J for J जग ध्यान में आता है ना, जैसे जग का J, वो हैंडल, पूरा पानी एक गिलास नहीं लेता, पूरा चार से पांच गिलास पानी उस जग में आता है, यानि आप बहुत सारी चीजों को अपने अंदर समेटे हैं, बहुत सारी चीजों के लिए, यानि different roles and responsibilities आपकी life में हमेशा रहती है, जग की तरह आप काम करते हैं, उन सब के लिए काम करते हैं, यानि इतना सारा अथा सागर अपने अंदर बहुरे रहते हैं, अब हम आते हैं third important चीज पे, अब जब हम J को देखते हैं, तो J का जैसे मैंने कहा था ना, hook या फिर डंडा, और उसके बाद आगे hook छोटा सा, तो what do we imply, समझ क्या आता है, इससे ये समझ में आता है कि जो J वाले लोग होते हैं, वो बड़े इस मामले में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत मजह होते हैं, किस तरह से लोगों को अपने hook में engage करते हुए, उनको अपनी तरफ से जो दिखान ही डालोगे, second important thing, जो बहुत मज़ेदार है, वो ये है, कि जैसे कहते हैं, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता, उंगली टेडी करनी पड़ती है, तो हम ऐसे करते हैं, उंगली को, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता, उंगली टेडी, है ना, तो बिल्कुल वो J वाली शेल वाली कहते हैं, उपर से दी गई बख्षीश है, भगवान से दे गई नयामत है आपके अंदर, ये इस यूर ट्रेड, इस यूर क्वालिटी, अब बड़े डेरिंग किसम के लोग होते हो, किसी भी situation में कूद पड़ते हो, और आपको लगता है, ये तो मैं कर ही डालू लेते हो, और वो inspiration लाके, उसको use कैसे करते हो, जो humanity के लिए जहां जरूरत है, किस तरह से जरूरत है, आप उसको उस format में use करना जानते हो, ये एक अनोखा आपके अंदर कहते हैं, ट्रेड है या क्वालिटी है, आपकी ambitions बहुत हाई होते हैं, सूरे से governed हो, नंबर वन से governed हो 10 से governed हो, तो obviously आपके अंदर ambitions इतने strong होंगे, आप हर चीज़ों के उचाई तक जाना चाहोगे, और उचाई तक नहीं, और कमाल की चीज़ या है, आपके सामने कोई भी problem आ जाए, आप उस problem की depth तक भी जाते हो, और वो जे की तरह depth में जाके, और उसको जगल करते होए तो यह तो बहुत ही प्यारा ट्रेट है कि आप उपर स्प्रिच्वालिटी से और धर्ती दोनों से जुड़े होए हो, आपको पता है कि पताल से कैसे समान निकालना है और आपको पता है उपर ईश्वर तक कहां पहुचना है, मास्टर स्टोरी टेलर तो आप होई हो, मतलब कहानिया बनाने में, कहानिया गड़ने में, आपके अंदर एक युनीग करेक्टरिस्टिक है, युनीग ट्रेट है, क्यों कि you are able to hook the people into your narratives, आपका जो narration है, जो आपके मन में है, आप दुनिया को जोड सकते हो अपने उस narrative में, मतलब लोग आपको मंत्र मुध धोकर सुन सकते हैं काफी देर तक और उनको आप अपने तरीके से गुमा सकते हो अपने तरीके से उनको सचा अच्छाई बुराई हर चीज का रस्ता दिखा सकते हो अपने तरीके से उन्हें बहुत अच्छे चीज़ें बता सकते हो कि यह तुम्हारे लिए ठीक है यह तुम्हारे लिए ठीक बनाते हो अगर आपको कोई कहे देखो इस रस्ते जाना यही से ही ठीक रस्ता आएगा आप सुन लोगे अच्छे से लेकिन आप उसी रस्ते जाओगे जहां आप जाना चाहते हो फिजिकली आप बहुत फिट रहते हो आप रियलिस्टिक दुनिया में जीते हो आप खयाली पुलाओ वाली दुनिया में बिल्कुल नहीं जीते है और आपको इस बात का पूरा यकीन है कि हर किसी की अपनी फ्री विल है उसको जो करना है वो करने दो मतलब आप जबरदस्ती स अपनी चीज़ों को दूसरों पर नहीं डालते हाँ उन्हें आइना दिखा देते हो और बहुत प्यारा एक ट्रेट वो यह है आपका कि जिस के साथ मतलब जिन लोगों के साथ जिस कंपनी या जिस लोगों के साथ आप अच्छे से जूड़े हो यानि आप उनके इंटीग्रि काम है इसके बाद नहीं रहेगा आप मीठी मीठी बाते करके चिकनी चुपड़ी बाते करके आपका मन सिर्फ ही होता है कि काम हो जाना चाहिए और आप उस काम को अंजाम देते हो अब हम थोड़ी सी बात करते हैं नेगेटिव ट्रेट्स की तो सबसे पहली वाली चीज़ आप जिस भी काम को स्टार्ट करते हो ना उसे अंजाम जरूर दिया करो आप बीच में थोड़ा सा छोड़ देते हो क्यों क्योंकि आपका मन भटक जाता है कुछ और कुछ नया कुछ नया तो आप at the same given time आप तीन से चार चीज़ें कर रहे होते हो तो फिर वो surface पे रह जात हैं जिस काम को स्टार्ट करो से अंजाम दो फिर दूसरे पे घुसो ऐसा करने से आपके लिए फायदा होगा क्यों क्योंकि आपको जादा अच्छे से satisfaction होगी अब आते हम दूसरे पॉइंट पे आपकी थोड़ी सी जो अपनी सेल्फ है ना वो थोड़ी सी inflated होती है मतलब थोड़ा सा कहीं क्योंकि सूरे है ना थोड़ा सा एहंकार थोड़ी सी इगो मतलब मैं नहीं करना चाता हो तो मैं नहीं करूंगा या मैं नहीं करूंगी थोड़ा सा इगो पे ध्यान देने की ज़रूर है अपनी इगो को कभी inflate मत होने देना जो आके आपके सामने जूठी चिकनी चुपड़ी बाते करते हैं उन भावनाओं में बहना मत आप थोड़े टाइम के लिए बह जाते हो और फिर बाद में रियालाइज करते हो कि मैं बह गया या बह गई तो वो आपको नहीं करना है अप थोड़े materialistic हो आपको थोड़ा सा मतलब आप अपने लिए भी luxury अच्छी लगते हैं परिवार के लिए भी luxury अच्छी लगते हैं थोड़ी सी materialism की तरफ आपका ध्यान या inclination जादा रहता है हर बार जिंदगी में materialism ही सब कुछ नहीं है आप इस बात को भली भांती जानत हो और जब आपको अपनी spirituality से connect करना होता है आप connect भी करते हैं आपको बड़ा अच्छा लगता है कि लोग आपको प्रेज करते रहें आपके बारे में appreciate करें और उस वजह से जब आपको थोड़ी जादा प्रेज मिल जाती है जादा appreciation मिलती है तो आप अपने आपको मतलब उ उस कहते हैं सबसे उपर वाली कुरसी पे बैठा हुआ पाते हो और उस वजह से आप कई बार उस self के अंदर जाने के बाद आपके लिए उस self से बाहर निकलना थोड़ा सा problematic हो सकता है कई बार आपकी speech बहुत direct होती है जैसे कहते हैं सुबह का सूरे और शाम का सूरे बहुत सूरत लगता है लेकिन दो पैर का सूरत बहुत जादा इची लगता है गर्मी है धूप है या बहुत तेज चालिस पंतालिस या पचास डिग्री तेंपरिचर हो तो नहीं जेला जाएगा ना ऐसे ही कई बार आप नहीं समझ पाते हो आप बहुत ब्लंटली कुछ चीजों क कह डालते हो वो आपके लिए नुकसांदे हो सकती हैं दो चीजों से लास्ट में दो चीजों से आपको ध्यान रखना है एक तो डिसॉनेस्टी और जेलसी दूसरा भी आगे बढ़ रहा है बढ़ने दो दूसरे आगे जा रहे हैं जाने दो अंदर ऐसे मत क्या करो मैं क्यों आगे निखल गया मैं क्यों नहीं आगे चली गई जब भी आपके मन में इन सारे नेगिटिव ट्रीट में से कोई सा भी ट्रेट हिट कर रहा हो कुछ दिनों से लगातार तो समझ आईएगा कि ये टाइम है जब आपने अपने उंगली जाधा टेड़ी कर रखी है इस टाइ आप गाइड करते हो, you guide others towards the path of joy कहां joy है कहां happiness है उस तरफ आप लोगों को गाइड करते हो, that's your quality this is all about people who have J as the initial यानि आपका नेम J आलफवेट से या J लेटर से स्टाट होता है ये वाले वीडियो आप सब के लिए Thank you so much, I am very sure आपको बहुत पसंद आएगी आप प्लीज शेर करिएगा अपने friends के साथ, family के साथ अपने near and dear ones के साथ और जारी रखी अपना सफर बिना judgmental हुए बहुत सारे लोगों को justice देते हुए और बहुत सारे लोगों का उधार करते हुए Thank you once again and have a very good day